गोवा में बीजेपी की राश्ट्र कारेकारणी की बैठेक हुई जिसमें भाजपा के कई दिकल देता मौजूग थे बस कमी थी तो सिर्फ लालकृष्ण आडवानी की ये बहुत ही चौकाट देने वाली बात रही क्योंकि बीजेपी की इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब 85 साल के लालकृष्ण आडवानी पार्टी राश्ट्र कारेकारणी की बैठेक में शामिल नहीं हुए उनकी गैर मौजूद्गी में ही मोदी को 2014 लोकसभा चुनाव प्रचार समिती का अध्यक्ष बनाया गया 1980 के बाद ऐसा पहली बार हुआ जब बीजेपी की राश्टी कारकारणी की बैठक बिना आडवानी के शुरू हुई उनके यहां ना आने की वज़य चाहे जो भी रही हो पर उनकी कमी सब को खलती रही और मोदी से उनकी नाराजगी की खवरों का बाजार गर्म रहा अगर हम 1980 की बात करें तो महज अडल बिहारी वाजपाई और लाल प्रश्न आडवानी ही थे जिनोंने बीजेपी की नईया पार कराई थी और आज वाजपाई के सन्यास के बार आडवानी को पार्टी के कुछ नेता सन्यास नेने को मजबूर कर रहे हैं जहां आज आडवानी को होना चाहिए वहां मोदी आ चुके है हुआ भी ऐसा ही कुछ मोदी के आने के बार आडवानी ने पार्टी के सभी पदों से स्टीफा दे दिया हलाकि आडवानी को मनाने का दौट जारी है अगरे किया है और पार्टी के सभी वरिष्ट लोग उनसे आगरे कर रहे हैं और आगरे ही नहीं हम इस विश्वास करेंगे कि हम पूजनी अडवानी जी को मनाएंगे हमारे लिए बहुत दुर्भागी पूर्णे के उन जैसा व्यक्ति हमारा शीर्ष नेता हमारा भुजर्ग घर का इस तरह इसी फादि पर हम मना लेंगे देखना ये है कि अब पार्टी का रुप क्या रहेगा अब हम एक नज़र डालते हैं आडवानी जी के स्थीफे पत्र पर संग की सह और कारेकरताओं की मांग पर राजनात ने मोदी को कमान सौप तो दी है पर अडवानी की कथित नाराजगी के चलते आगे का सफर दोनों के लिए कटनाईयों भरा रहेगा पंजी गोवा से इस समय कैमरा परसन सुभास के साथ हम बुशपांडे निउस पॉइंट